Good morning students, our next topic is agroclimatic zone. अब ये टॉपिक स्टार्ट करने से पहले हमें पता होना चाहिए Agroclimatic zone का मतलब क्या होता है, ठीक है। एग्रो वर्ड हमारा एग्रीकल्चर से रिलेट करता है, क्लाइमेट वर्ड हमारा जो टेम्परेचर है किसी भी एरिया का या क्लाइमेट है उस एरिया का उससे रिलेट करता है, जोन कोई भी एरिया, ठीक है। तो किसी भी एरिया का एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो एरिया है हमारा, हमने उस एरिया का देखना है कि क्लाइमेट के अकॉर्डिंग हमारा एग्रीकल्चर उस एरिया का कैसा है, ठीक है। जैसे कि यहाँ इन्होंने बताया है land unit into term of major climate suitable for a certain certain range of crops and cultivates, या कल जो हम कल्टीवेशन करते हैं क्रॉप्स की उसकी बात हो रही है। मतलब कि इसका मतलब है कि फॉर एग्जांपल अगर हम जैसे पंजाब की बात करें तो पंजाब में एग्रीकल्चर में जो हम लोग एग्रीकल्चर काम करते हैं उस एरिया में वहाँ पर किस तरह का जो है कल्टीवेशन होता है या किस तरह की क्रॉप्स आती हैं और वहाँ का टेम्परेचर कैसा है, वहाँ का क्लाइमेट कैसा है जिस जो उस तरह की क्रॉप को ग्रो करने में हेल्प करती है। तो ये किसी भी एरिया का Agroclimatic zone कहलाता है। Agroclimatic zone जो है उसकी कुछ कंडीशंस होती हैं। जैसे एग्रोक्लाइमेटिक जो है उसकी कंडीशंस ये है जैसे कि वो मेनली देखता है कि सॉइल का टाइप कैसा है। किसी भी एरिया में अगर हम कोई भी एग्रीकल्चर काम करना चाहते हैं या कोई भी क्रॉप वहाँ पर लगाना चाहते हैं तो सबसे हम उस एरिया का क्रॉप देखते हैं, सॉरी सॉइल देखते हैं कि वहाँ की मिट्टी कैसी है, ठीक है। सॉइल देखा जाता है, उस एरिया का रेनफॉल कि वहाँ किस कैसी और किस तरह की बारिश होती है, उस एरिया का टेम्परेचर, ठीक है, पानी वहाँ अवेलेबल है कि नहीं और कितना अवेलेबल है, उन क्रॉप्स को कितना वाटर मिल सकता है, है ना। तो ये सारी चीज़ें जब हम देखते हैं उसके बाद ही हम उस एरिया का एग्रोक्लाइमेटिक कंडीशन बताते हैं कि वहाँ पर किस तरह की फसल लगती है या लगाई जा सकती है। तो ये किसी भी एरिया का एग्रोक्लाइमेटिक जोन हम बता पाते हैं। तो जैसे अगर हम पंजाब की बात करें, Punjab has divide into three agroclimatic zone. Punjab को इन्होंने थ्री क्लाइमेटिक जोन में डिवाइड किया है, zone one, zone two and zone three. सबसे पहले हम फर्स्ट जोन की बात करेंगे जिसको हम सब माउंटेनियस जोन कहते हैं, जिसके अंडर हमारे जो एरिया आते हैं वो गुरदासपुर आता है, होशियारपुर आता है, रोपड़ आता है। ये तीन एरिया आएंगे हमारे जोन वन में। नेक्स्ट is zone two, ठीक है। जोन टू के अंदर जो हमारे आते हैं एरिया वो कौन से, अमृतसर है ना, तरन तारा, कपूरथला, जलंधर, नवा शहर, लुधियाना, पटियाला, संगरूर, मोहाली एक्सेट्रा। ये जोन टू के अंदर आते हैं। And next is zone three. Zone three के अंडर जो एरिया आते हैं वो है हमारा बठिंडा, फरीदकोट, फिरोजपुर, मनसा, मोगा, मुक्तसर और बरनाला, ये जोन थ्री के अंदर आते हैं। तो अगर हमें कोई कहे कि पंजाब का एग्रोक्लाइमेटिक एरिया कैसा है या जोन कैसा है तो हम बताएँगे ये थ्री जोन में डिवाइड है एरिया वाइज। इस एरिया का जो एग्रीकल्चर होगा वो क्लाइमेट के अकॉर्डिंग अलग होगा, इस एरिया का अलग होगा और इस एरिया का अलग होगा। 80 percent area of Punjab comes under agriculture. ये हमें पता ही है कि पंजाब का जो लैंड है वो 80 परसेंट जो हमारा वो एग्रीकल्चर के अंडर आता है और जो 6 परसेंट है वो हमारा एरिया जो है फॉरेस्ट के अंडर आता है। यही अगर हम बात करें पंजाब Biodiversity बोर्ड, ये आपको पता होना चाहिए कि पंजाब Biodiversity बोर्ड क्या है। पंजाब Biodiversity का मतलब आपको मैंने पहले ही बताया था, किसी भी एरिया की डिफरेंट डिफरेंट स्पीशीज़। तो पंजाब Biodiversity बोर्ड जो है ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से बनाया गया है। इसका क्या काम होता है, ये पंजाब रीजन की Biodiversity, पंजाब रीजन के जो प्लांट्स एनिमल स्पीसीज़ हैं उन पर नज़र रखती है, फ्लोरा फौना पे नज़र रखती है कि यहाँ किस तरह के प्लांट्स पाए जाते हैं या किस तरह के एनिमल्स पाए जाते हैं, या कितनी स्पीशीज़ है प्लांट की, कितनी एनिमल्स की स्पीशीज़ है या कितनी इंसेक्ट्स की है, ठीक है, या हमारे कौन से बर्ड्स माइग्रेट होकर जा रहे हैं या कौन से स्पीसीज़ जो है आने वाले समय में ख़त्म हो जाएँगी, टेम्परेचर कैसा है हमारा, रेनफॉल कैसा है। तो ये सारा काम पंजाब Biodiversity बोर्ड का है, जो सारा अपना डाटा रिकॉर्ड करती है, डाटा मेंटेन करके रखती है और सेंटर को सबमिट करती है। सेंट्रल Biodiversity बोर्ड जो हमारी चेन्नई में प्रेजेंट है, उनको ये सारा इनको डाटा देना पड़ता है, ठीक है। तो ये जो है पंजाब पंजाब Biodiversity बोर्ड, ये दिसंबर 2004 में स्टैब्लिश किया गया था, 2004 में। किस लिए इसको स्टैब्लिश करने की क्यों ज़रूरत पड़ी? क्योंकि जो हमारी स्पीशीज़ हैं वो धीरे-धीरे विलुप्त हो रही थी, वो धीरे-धीरे ख़त्म हो रही थी।